तो बिहार में क्या जंगल राज वापस आ चुका है? अब क्यों आ चुका है? तो राजधानी पटना में हर दिन औसतन एक आदमी को खत्म किया जा रहा है, मतलब कि उसकी हत्या हो रही है। और डेटा कौन बता रहा है? तो पटना पुलिस खुद बताती है। जुलाई के महीने में मात्र एक महीने में 30 लोगों को राजधानी पटना में मौत के घाट उतारा गया, उनकी हत्या कर दी गई। और यह बात पटना पुलिस बताती है। मतलब कि एक महीने में 30 लोगों को खत्म किया गया तो औसतन एक दिन में एक आदमी। और इसका मतलब कि प्रतिदिन राजधानी का जब यह हाल है तो बाकी के बिहार का आप हाल सोचिए। राजधानी पटना जहां पर पुलिस की चाक चौबंद व्यवस्था है, पेट्रोलिंग होती रहती है, रात के वक्त में भी पुलिस सड़क पर घूमती है, वहां पर ऐसी स्थिति है कि हर रोज किसी न किसी पर गोली चलती है, हर रोज कोई ना कोई खत्म किया जाता है। तो बाकी के पूरे बिहार का आकलन आप कीजिए। बाकी आगे हम आपको सिर्फ पटना का डेटा बताएंगे जो इसके, इसके लिए काफी होगा इस बात को बताने के लिए कि क्या वाकई जंगल राज आ चुका है या जंगल राज आना अभी बाकी है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। पटना पुलिस की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है। मीडिया में वहां पर आकर बताया जाता है, कहा जाता है कि पटना में जुलाई महीने में 30 हत्याएं हुई हैं। औसतन कहा गया कि एक दिन में एक लोगों को अपराधियों ने खत्म कर दिया। यह अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है कि किसी राज्य का सबसे सुरक्षित शहर होता है राजधानी, और बिहार के राजधानी में एक भी दिन ऐसा नहीं जब गोली ना चला हो। बिहार की राजधानी में कोई ऐसा दिन औसतन नहीं है जब यहां पर बदमाशों ने गोली ना चलाई हो, जो अपने आप में एक विचार करने लायक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या वाकई सरकार क्राइम को कंट्रोल कर पा रही है। अब आगे का सुनिए, जो पटना पुलिस ने बताया है कि इसी दौरान 16 जगहों पर लूट की घटनाएं सामने आई हैं। मतलब कि 16 अलग-अलग लूट के घटनाओं का मामला दर्ज हुआ है। अब इसके बाद दो जगहों पर डकैती का मामला दर्ज हुआ है। मतलब कि आज के दौर में भी जब पुलिस इतनी आधुनिक है, पुलिस के पास हर आधुनिक टेक्नोलॉजी पहुंच चुका है, आजकल पटना पुलिस के पास भी आधुनिक गाड़ियां हैं जिनमें जीपीएस सिस्टम से लेकर तमाम चीजों से वो लैस हैं, उसके बावजूद पटना पुलिस आकर डेटा देती है कि डकैती हो जा रहा है और दो-दो जगहों पर एक ही महीने में डकैती होता है, 16 जगहों पर लूट कांड होता है। और लूट कांड का मतलब आप चेन खींचना मत समझिए, क्योंकि चेन खींचने का मामला तो 400 से ज्यादा है।
बल्कि लूट कांड का मतलब कि कहीं किसी दुकान पर जाकर हथियार दिखाकर सामान लूट लिया गया हो, लोगों को बंधक बना लिया गया हो, और उससे भी बड़ा डकैती दो जगहों पर हुई है। अब पटना पुलिस का जो डेटा है वो डेटा अपने आप में सबसे बड़ा सवाल खड़ा करता है बिहार पुलिस के कार्यशैली पर कि बिहार पुलिस को अगर राजधानी को सुरक्षित नहीं कर पाती है, राजधानी में औसतन कोई ऐसा दिन नहीं बीतता जिस दिन अपराधी किसी को यहां पर खत्म ना करे, किसी को मार ना दे, तो आखिरकार बाकी के राज्य की जिम्मेदारी कौन लेगा, बाकी के राज्य का हाल क्या होगा, इसके बारे में शायद आप अंदाजा भी लगा सकते हैं। फिलहाल पटना पुलिस ने इधर डेटा बताया, इधर तमाम प्रकार के सवाल उठने लगे कि क्या वाकई अब भी सरकार कहेगी कि जंगल राज का केवल ढिढोरा पीटा जा रहा है, बल्कि असलियत में जंगल राज जैसा कुछ नहीं है, बल्कि डेटा खुद बिहार सरकार का कहता है, जो मामला दर्ज हुआ है उसके मुताबिक कि एक महीने में तीस लोगों को खत्म कर दिया गया, मतलब कि हर रोज एक आदमी को। अब आगे देखते रहिए पटना पुलिस और क्या कुछ करती है, सत्ताधारी पक्ष के जो नेता हैं वो इस पर क्या कहते हैं, क्या वो जंगल राज की जो थ्योरी है जिसको लेकर तमाम प्रकार के सवाल उठते रहे हैं, अब भी उठ रहे हैं, अब डेटा दिखाकर सवाल पूछा जा रहा है, उस पर कुछ बोलते हैं या नहीं बोलते हैं। बाकी राजधानी जो किसी भी राज्य की या देश की अगर राजधानी हो तो उस देश का सबसे सुरक्षित जगह समझा जाता है, जहां पर समझा जाता है कि वहां पर विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, जज हर कोई रहता है, तो वहां पर सिक्योरिटी की व्यवस्था एकदम चाक चौबंद होती है। उस राजधानी के बारे में हमने आपको बताया कि उस राजधानी की हालत ऐसी है। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।